हेलो क्रेंट्स वागात है आपका दोस्त आज किस वीडियो में हम फेस्बुक की पुरानी सी पुरानी स्टोरी डाउनलोड करने की कम्प्लीट प्रोसेस को देखने वाले हैं आपने जबसे भी फेस्बुक आईडी बनाया है तब से लिकार अब तक जितनी भी श्टोरी लगाया होगा उनमें से कोई भीर स्टोरी यदिया आप डाउनलोड करना चाहते हैं देखना चाहते हैं तो कैसे आप download करेंगे आज किस वीडियो को दिया पूरा देखते हो तो बहुत ही असान तरीके से आप कर पाऊगे तो दोस्त आप जो भी story लगाते हैं वो 24 घंटे बाद यहां से हट जाती है तो वो story गई कहाँ पे है कहाँ पे हो सभी story होती है जब से भी आपने ID बनाया है और story लगाना चालू किया है तब से लिगार आप तक ही वो सभी story कहाँ है सबसे पहले आपको यह पता होना चाहिए उसके बाद आप download कैसे करेंगे फिसके बाद यह step आता है यहाँ पे आने के बाद दोस्त यहाँ पर ही बहुत सारे option मिल जाते हैं आपको यहाँ पर follow setting account status archive यह archive को जो option मिल जाता है इसी पर आपको click करना होता है क्या है archive मतलब होता छुप जाना यहाँ पर जो आप story लगाते हैं वो सब छुपी रहती है तो कहाँ पर छुपी है तो यहाँ पर देख सकते हैं और three line पर click करता हूँ save video पर click करेंगे save video पर click कर लेंगे तो यह देख सकते हैं इसको मैं दिखा यहाँ पर चलिए देखते हैं यहाँ पर gallery में आकर यह देख सकते हैं facebook की story आप save करते हैं तो यहाँ पर आकर save हो जाते हैं एक दो story हमारी save हो चुकी है तो इस तरह से आप story को facebook इस बुक की story को save कर सकते हैं यहां पर three line पर click करेंगे profile में click करेंगे three dot पर click करेंगे archive caption में click करेंगे archive caption में click करेंगे यहां पर सभी story archive होती है तो archive पर आप यहां पर देखेंगे देख सकते हैं यहां पर कुछ नजार नहीं आएगा तो story archive पर click करेंगे यहां पर सभी story आ जाती यदे वीडियो से हल्प मिलाज प्ली चैनल को सब्सक्राइब करें कि हमें भी मोटिवेट कर सकते हैं